हलो असलाम अलेकुम कैसे हैं असोब लोग अज तो हम लोग अपना चानल के द्वारा गवां के रमजान के अंदर जो जो नया कपड़ा है आया है यह तो आप लोगों को दिखाने के कोशिश करता हूँ ऐसे भी अपना गाउं का दुकान है हम लोग अंदर लेके जाके आप लोग को अपना यहां का कपड़ा आप लोगों को दिखाने की हम लोग अपना चानल के द्वारा मैं कोशिश कर रहा हूँ देखिए ये तो एकदम नया डिजेन का कपड़ा करके बता रहे हैं देखिए रमजान के अंदर जो लाल कपड़े भी बहुत से आदमी लोग चाहत से खरिते हैं गाउं छोटा है लेकिन फिर भी कपड़े का तो इधर बिजनेस अच्छा सा होता है रमजान के वज़े से अभी आप लोग को मैं थोड़ा अंदर लेके जाता हूं आपको के पाल पाईसाप का एंदर है अपना गाउं के अंदर ही है यह प 94 के दुकान है नंके अंदर बहुत से लोग अभी शापींग हो रहा है अभी मैं दिखा था हूं भाईस camb acab बाई साब ये कौन सा डिजेन है बाई साब ये गरारा करके बता रहें एकदम सही है कितना पहुँ लगेगा अंदाश से सादहें 30000 और भी थोड़ा डिसकाउंट देते बताएं ये बोलते है नाया आरा कट कर के बता रहे हैं अपने को तो इतना अरद लोग का कपड़े का डिजे नहीं मालूम महीं शापवलों से मैं पूछ रहा हूं कि क्या डिजे नायारा कट बोल रहे हैं कहां कर रहे कितने का है कि इा कि दोजार सासु मुशां यहां दो हजार तक यह होता करके बता रहा है देखते हैं यह भी एक्दम अच्छा सा यह लांग फ्राथ करके बता रहा है अप लोग देखिए इधर तो नया नय अड़िजन के booth इंडिया के अंदर यह लोग लेके आते हैं यह कितने में होएगा भाई साब यह है इसाड़े तिन हजार तक हो सकता है करके अपने गाउं को दुकान को आने के पर और भी डिसकॉंट हो सकता है देखिए हाँ पूरा काच का स्टोन बता रहे हैं देखिए यह तो काम एकदम सह अजाता है। हैं तरीके सी लोग दिखाया है हम लोग भी ऐसे भी है यह भी एकदम नयाज डिजेन का मैं ये तो एकदम प्लाइन डिजेन भी इदर मिल जाता है और भी नएन डिजेन कोसिंब भाई साब इस तरह बचों का भी इस इधर है मैं दिखाता हूँ आप लोग को ऐसे भी भैसा भी यह क्या डिजेन ऐसी है लांग फ्राग करके बता रहे हैं और इसके अंदर लाचा डिजेन है कितनी में होगा भैसा भी है दुकान को आके जो आदमी लोग आते हैं यह लोग भी डिसकाउंट के साथ लोग बिजनेस करते हैं इतर तो अभी हाँ शादी के लिए जो बड़ा लहंगा करके बता रहे हैं इनके पास एकदम नया नया डिजेन का है यह तो ओपन करके दिखाने के लिए और भी टाइम लग काटें ड्रसक देखिये अभा एगदार मेरे ख्याल से इसका जिए काम भी तो एकदम सभी है एकदम काटें ड्रसा और कपड़ा भी सैंए यह कौन सा बसाइब वो किदर मेरे किदर है खाँ जिए आठीए बताते हैं एकदम नया कपड़ा है और गांजा करके बता रहे हैं वेटलेस है इसका मेरे ख्याल से इसका भाव तो ज्यादा रहता है यह जो लिलिंग का बता रहे हैं कितना होगा बाई साब यह अठारा सु बता रहे हैं आप लोग दुकान को आने के बाद में और भी थोड़ा बहुत डिस्कॉंट देते करके बता रहे हैं इधर भी एकदम स को ओपन करके नहीं दिखा सकता हूँ ऐसे ही बाहर से दिखा रहा हूँ कोई बे आदमी अपना यह दुकान को आके खरिदने वाला आएगा और भी अच्छे से डिस्कॉंट यह लोग देते करके बता रहे हैं देखिए अपना गावाले रहेगा तो जरूर से यह शाप को आ दिखा रहा हूँ देखिए और भी हम दूसरे एरिया को ऐसे ही घुमा के लेके जाने के कोशिश कर रहे हैं देखिए अभी रमदान का महिना बाहर तो बहुत गर्मी के होचे से अभी यह आउरत लोग जो खरिदारी आदमी लोग ऐसे भी नहीं आये हैं इदर तो छोटे ब दूकान के पास ऐसे ही लेके आया इदर भी नया नया डिजेन इदर लगाया हुआ है आप खुद लोग देखिए इदर भी तो ज्यादा आउरत लोग है इदर मैं तो नहीं अंदर जा सकता ऐसे भी आप लोग खुद देखिए इदर तो हम लोग और एक दुकान के पास ऐसे ही आये देखिए अभी इदर भी मेरे ख्याल से थोड़ा सा अच्छा सा नया नया डिजेन का खपड़ा इदर लगाया हुआ है इदर तो बचोंगा कपड़ा भी इदर तो रखा है भाई साप से मैं पूछा दुकान के लिए ऐसे ही मैं इदर आप लोगों को दिखाने की कुशिश कर रहा हूँ बहुत से आदमी लोग है बिजनेस सही तरीके से चल रहा है हर दुकान के अदमर आदमी लोग बैटके है इसे ही कि यह तो एकदम नया कांप्लेक्स है अभी तो इदर दुकान फिर भी ओपन नहीं हुआ ऐसे भी थोड़ा बहुत दुकान ओपन हुआ मैं तो इदर लेके जाकर आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ देखिए एकदम नया नया टैप का है जो नया नया डिजेन का कपड़ा इदर आया है इदर तो अभी नया जीवलर का दुकान ओपन हुआ है आप लोग खुद देखिए कंप्लेक्स के अंदर अभी नया डिजेन आउर आना बाखिये करके बता रहा है एकदम फैंसी डिजेन का है जो तुकान के अंदर इतनी भी सामान है बेंगेल्स है अभी फिलवक अभी तक ओपन नहीं हुआ और भी नया आश्टाक आते करके बता रहा है क्या नहीं है जह ओपना ओपनिंग लिखाता है दुकान ओपनिंग है इदर तो छोटे बच्चों का इदर कपड़ा अच्छा सा लगा गया है लेके आया है बस खरीदना वाला मांगता है रमजान के लिए तो नया नया श्टाक नया नया दुकान आदमी लोग ओपन कर रहे अपना चानल के द्वारा हम लोग तो आप लोगों को इदर का अपना गाउं के और कैसा कपड़ा कैसा खरीते हैं किदर और कैसा आता है करके हम लोग दिखाने की कोशिश कर रहे हैं आप लोग खुद देखिए है अब यह इदर तो जिंस का कपड़ा भी है अभी देखता हूं यह तो दुकान का नाम भी लोग लगाया अभी इदर तो ओपनिंग नहीं हुआ अभी थोड़ा भोत अभी सामान लेकर आके लगा रहे हैं जिंस का टैंशेट भाई साफ का यह दुकान है अभी ज्यादा गर्मी है इदर तो छोटे-छोटे बच्चों का कपड़ा भी रखा है यह तो जितनों अदमी बच्चों का लेडिस का जिंस का कपड़ा रखा है भाई साफ अंदर से पता चरने वाले हैं भाई साफ स्लावालेकूम ऐसा है रमदान का बिजनेस देखिए अभी तो रमदान के अंदर गर्मी के वज़े से सब जगाते अभी स्लाव अलेकूम वीडियो लेजिए देखिए अभी जैंस का कपड़ा भी है हम लोग अभी तो आप लोगों को दिखा रहे हैं गर्मी का बोसं के वज़े से हरा आदमी उपर तो इधार तो कपड़ा बानके जा रहा है और रात के ताई में तो ज्यादा आदमी लोग आते ह हैं फिर भी हम आऊ रहे हैं अभी रात के अंदर आप लोगों को अपना गाउं का बिजनेस कैसा होता दिखाने की कोशिश करते हैं असलाव अलेकूम खुदा हाफीज